Hi guys, welcome back to my vlog. मैं हूं आपकी दोस्त और आपकी होस्ट रितु। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Minor passport कैटेगरी के बारे में। इससे जुड़े सवाल काफ़ी सारे मेरे कमेंट सेक्शन में आ रहे हैं और मेरे Instagram- पर भी काफ़ी मैसेजेस आ रहे हैं। तो हम जो जो टॉपिक्स कवर करने वाले हैं उनमें आते हैं Minor passport की एज कैटेगरीज क्या-क्या होती हैं, आपके डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगेंगे, आपके पेरेंट्स का होना ज़रूरी है नहीं है, एनेक्सर D जो हमारा देना पड़ता है वो किस उम्र के बच्चों को देना पड़ता है, उसके देने के बाद भी आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, ECR, नॉन ECR और आपके passport की वैलिडिटी कितनी होगी, आपके बुकलेट के पेजेस आप कितने अप्लाई कर सकते हैं और आपकी फ़ीस, ये सारे के सारे टॉपिक्स हम डिटेल में इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपका भी इन टॉपिक्स में से कोई सवाल है तो आप ये वीडियो देखिए। अगर आपका सवाल इस वीडियो के थ्रू नहीं मिल रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। ये सारे सवाल, ये सारे कमेंट्स में, ये सारे कमेंट्स मैं लिखती जाती हूँ और इसी के हिसाब से मैं रिसर्च करके फिर वीडियो बनाती हूँ ताकि आप सबके काम आ सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा सवाल है कि माइनर कैटेगरीज में माइनर कैटेगरी किसको कहते हैं, Minor passport किस कौन अप्लाई करता है। Minor passport ज़ीरो से लेके एटीन ईयर्स के अठारह साल से उम्र के जो बच्चे हैं वो सब माइनर कैटेगरी में आते हैं। उनमें infants भी होते हैं, इन्फेंट्स जिनकी उम्र एक साल से कम होती है, टॉडलर्स भी होते हैं जो चार पाँच साल के होते हैं, उनके अंदर टीनेजर्स भी आते हैं पंद्रह साल तक और पंद्रह साल से अठारह साल तक भी ये सारे बच्चे माइनर कैटेगरी में आते हैं। ठीक है। अच्छा, माइनर कैटेगरी को दो एज ब्रैकेट्स में डिवाइड किया गया है। एक है zero to fifteen, zero to fifteen, उसके बाद है fifteen to eighteen. Zero to fifteen के जो बच्चे होते हैं वो ऑटोमेटिकली ECR मतलब नॉन ECR कैटेगरी के लिए एलिजिबल होते हैं। ठीक है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं कि आपके माइनर कैटेगरी में डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगेंगे। माइनर कैटेगरी में आपका सिंपल सबसे पहले आपका प्रूफ लगेगा, आपका बर्थ सर्टिफिकेट या आपका प्रूफ ऑफ बर्थ जो भी है। ठीक है। दूसरा आपका लगेगा प्रूफ ऑफ एड्रेस, जो भी आपका प्रूफ ऑफ एड्रेस है। माइनर कैटेगरी में आप अपने पेरेंट्स के नाम का प्रूफ दे सकते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी बिल, आधार कार्ड में आपका जो भी डिटेल है उनकी, पानी का बिल, बिजली का बिल, जो सारी चीज़ें हैं आपकी वो place of proof of address में आप दे सकते हैं। ठीक है। तीसरा आपका माइनर कैटेगरी में लगता है एनेक्सर D। एनेक्सर D आपका लगता है ज़ीरो से फिफ्टीन ईयर्स की एज तक या फिर एटीन ईयर्स तक भी आप एनेक्सर D लगा सकते हैं। एनेक्सर D क्या होता है? एनेक्सर D बहुत ही सिंपल है। ये इस तरीके का फॉर्म होता है जिसमें कि आपके पेरेंट्स आपको कंसेंट दे रहे हैं कि आप कंट्री से बाहर जा सकते हैं, आप passport बनवा रहे हैं, कि आपके पेरेंट्स को पता है कि आप passport बनवा रहे हैं। ये एनेक्सर D किस लिए इंट्रोड्यूस कराया गया? इसलिए ताकि बच्चों के साथ कुछ गलत ना हो जाए, वो नाबालिग होते हैं, उन्हें नहीं पता दुनिया के बारे में, इसलिए उनके पेरेंट्स के सिग्नेचर, उनके पेरेंट्स का कंसेंट ज़रूरी होता है उनके लिए passport बनवाने के लिए। तो इसीलिए एनेक्सर D का कॉन्सेप्ट रखा गया है माइनर कैटेगरी में।
अच्छा, तो कौन से तीन डॉक्यूमेंट्स हैं? एक आपका प्रूफ ऑफ बर्थ, ठीक है, एक आपका प्रूफ ऑफ एड्रेस, तीसरा आपका एनेक्सर D. एनेक्सर D के बारे में अगर हम बात करें, एनेक्सर D आप 18 साल की उम्र तक दे सकते हैं, लेकिन आपके passport की वैलिडिटी कितनी होगी? आपकी passport की वैलिडिटी होगी 5 साल। 18 साल की उम्र तक आपको 5-5 साल में आपका passport रिन्यू कराना पड़ता है, ठीक है। लेकिन एक बार आप 15 साल के हो जाते हैं, ध्यान से सुनिएगा, इसके बारे में मेरे पास काफ़ी सवाल आते हैं। एक बार आप 15 साल के हो जाते हैं तो आप नॉन ECR category में अप्लाई कर सकते हैं, जहां आप 10 साल की वैलिडिटी के लिए अपना passport अप्लाई कर सकते हैं। उसमें आपको एनेक्सर D की जगह आपका नॉन ECR proof देना पड़ेगा, जो कि आपकी 10वीं की मार्कशीट, आपकी 10th marksheet होती है, वहाँ आप देके उससे अपना 10 साल का वैलिडिटी वाला passport अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। समझ आ गया एनेक्सर D? तो एनेक्सर D आपको लग रहा होगा बहुत मुश्किल है, क्या है पता नहीं कुछ, ये सिंपल सा फॉर्म है। सिंपल सा फॉर्म आपको ये देखिए, ये सिंपल सा फॉर्म आपको ऑनलाइन passport सेवा केंद्र से मिल जाएगा। आप लोग को डाउनलोड करना है, पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड करके फिल करना है, फिल करके वापस सबमिट करना है, या फिर अपना एप्लीकेशन वाले दिन आप अपने passport ऑफिस लेके जा सकते हैं, ठीक है। एड्रेस प्रूफ में आप क्या क्या दे सकते हैं? एड्रेस प्रूफ में आप अपने पेरेंट्स का passport दे सकते हैं, अपने पेरेंट्स का आधार कार्ड दे सकते हैं, पेरेंट्स का बिजली का बिल दे सकते हैं जो पेरेंट्स के नाम पे, लेकिन मेक श्योर कि आपकी जो पेरेंट्स के नाम की डिटेल्स आप डॉक्यूमेंट्स जो दे रहे हैं उनकी डिटेल्स आपके बर्थ सर्टिफिकेट से मैच होने चाहिए, नहीं तो वहाँ पे आपका जो आपका passport है वो रिजेक्ट हो जाएगा। ये मैं पेरेंट्स को भी कह रही हूँ जो अपने infants के लिए passport अप्लाई कर रहे हैं, तो मेक श्योर कि आपके passport की डिटेल्स जो हैं वो आपके बच्चे के बर्थ सर्टिफिकेट से मैच होनी चाहिए, वही आपका प्रूफ ऑफ एड्रेस कंसीडर किया जाएगा। और बच्चे का proof of age birth certificate ही होता है, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट्स होते हैं, आधार कार्ड बन गया है तो आधार कार्ड दे सकते हैं आप। ये सारे प्रूफ्स आप बर्थ प्रूफ की तरह passport documents में दे सकते हैं माइनर कैटेगरी में, ठीक है। अब बात करते हैं कि आपके passport की वैलिडिटी कितनी होती है। Minor passport की वैलिडिटी 5 साल ही होती है, या फिर 18 साल की आपकी उम्र अगर हो गई है तो 15 साल की अगर आप हो, आज आपने passport अप्लाई किया और आपकी 18 साल की उम्र होने वाली है तीन साल में, तो आपकी passport की वैलिडिटी तीन साल ही होगी, पाँच साल नहीं होगी। मतलब मिनिमम मैक्सिमम पाँच साल या फिर अट्ठारह साल तक आपका जो भी पीरियड पहले आ जाएगा आपकी वैलिडिटी उसकी passport की ख़त्म हो जाएगी। तो हर इन्फेंट का passport जो है पाँच साल के लिए ही वैलिड होता है। जैसे कि मेरी बेटी का मैंने छः महीने की थी वो तब अप्लाई किया था, तो पाँच साल की साढ़े पाँच साल की उम्र में मुझे उसका passport फिर से अप्लाई करना पड़ेगा और उसके बाद फिर से पाँच साल बाद अप्लाई करना पड़ेगा। तो कंटिन्यू पाँच पाँच साल के डिफरेंस पे जब तक वो अट्ठारह की नहीं हो जाती मुझे उसका passport री री इशू करवाना पड़ता रहेगा, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंटर्स हैं जो फ़ीस के लिए मैंने लिखे हैं कि माइनर कैटेगरी में फ़ीस का क्या स्ट्रक्चर है। फ़ीस स्ट्रक्चर माइनर कैटेगरी में थोड़ा अलग है, तो मैं आपको वन बाय वन बताती हूँ, अगर आप ध्यान से सुनिएगा क्योंकि इसमें थोड़ा कन्फ्यूजन है, ठीक है।
अगर आपकी उम्र पंद्रह साल से कम है तो आपको हज़ार रुपये फ़ीस देनी पड़ेगी, one thousand rupees for minor category, ठीक है। और अगर आपकी उम्र अट्ठारह साल तक भी है लेकिन आपने नॉर्मल कैटेगरी पाँच साल के लिए ही अप्लाई किया है, पाँच साल वाली कैटेगरी में ही अगर आपने passport अप्लाई किया तो भी आपकी थाउजेंड फीस लगेगी, ठीक है। अगर आपने पंद्रह साल की उम्र में नॉन ईसीआर कैटेगरी में अपना दस साल के लिए passport अप्लाई किया है, मतलब आप टेंथ का प्रूफ दिखा के दस साल के लिए अपना passport अप्लाई कर रहे हैं, तो आपकी फ़ीस फिफ्टीन हंड्रेड लगेगी, पंद्रह सौ रुपये फ़ीस लगेगी, ठीक है। वो थर्टी सिक्स अगर आपके पेजेस हैं passport में तो, अगर आपको सिक्सटी पेजेस की बुकलेट चाहिए, अगर आपको ज़्यादा पेजेस की बुकलेट चाहिए तो आपको दो हज़ार रुपये पे करने पड़ेंगे अपने passport अप्लाई करने के लिए, ठीक है। समझ आया? बेसिक के लिए थाउजेंड रुपीज़ है, हज़ार रुपये आपके पंद्रह साल की उम्र तक या अठारह साल की उम्र तक लगा लो अगर आप पाँच साल की वैलिडिटी के लिए अपना passport अप्लाई कर रहे हैं। और अगर आप दस साल की वैलिडिटी के लिए, मतलब पंद्रह साल की उम्र के बाद अगर आपने टेंथ पास कर लिया तो आप दस साल की वैलिडिटी के लिए अगर passport अप्लाई कर रहे हैं तो आपको पंद्रह सौ रुपये जो कि नॉर्मल एडल्ट फीस है वो देनी पड़ेगी थर्टी सिक्स पेजेस के लिए। अगर सिक्सटी पेजेस के लिए कर रहे हैं तो आपको सिक्स दो हज़ार रुपये, टू थाउजेंड रुपीज़ देने पड़ेंगे, ठीक है। आठ, अब एक और इसमें ट्विस्ट है कि आठ साल से कम की उम्र के अगर बच्चे हैं तो उनको दस परसेंट का डिस्काउंट या रिबेट मिलता है सरकार की तरफ से। और अगर आपकी उम्र साठ साल से ऊपर है, सीनियर सिटीज़न का है, मैं इस वीडियो में बता रही हूँ, टॉपिक छिड़ गया है तो, तो भी आपको दस परसेंट का रिबेट मिलता है passport फीस में आपकी। आठ से कम और साठ से ज़्यादा अगर आप हैं, आठ और साठ, आठ से नीचे और आठ साठ से ऊपर हैं तो आपको दस परसेंट का फ़ीस का डिस्काउंट मिलेगा passport ऑफिस में, ठीक है। क्लियर हुआ? क्लियर नहीं हुआ है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हैं, मैं चीज़ों को क्लियर से क्लियर करने की कोशिश कर रही हूँ ताकि आपको समझ आ जाए, ठीक से। पेरेंट्स भी देख रहे होंगे ये वीडियो मेरी और टीनेजर्स भी देख रहे होंगे ये वीडियो मेरी, तो मैं दोनों को अलग अलग सेक्शंस में समझाने की कोशिश कर रही हूँ, ठीक है। और जो सवाल एक आ, मेरे नज़र में आया कि आपको फ़ोटोग्राफ ले जाने की ज़रूरत है या नहीं है। आपको चार साल से उम्र कम उम्र के अगर बच्चे हैं, अगर इन्फेंट है, चार साल से कम की उम्र का बच्चा का आप passport बनवा रहे हैं तो आपको उसका फ़ोटो लेके जाना पड़ेगा passport office with white background जो होता है वो आप फोटोग्राफर के पास जाएंगे passport का बोल के, तो वो आपका फ़ोटो खींच देंगे, ठीक है। उससे ऊपर का आपको फ़ोटो ले जाना ज़रूरी नहीं है, वो वहाँ पे कैप्चर करते हैं, passport ऑफिस में आपका फ़ोटो कैप्चर होता है, ठीक है, उन्हीं के कैमरा से। बट I will recommend कि आप अपना फ़ोटो हमेशा passport के दो फ़ोटोज़, कोई भी passport बनाने ले जा रहा है तो अपने फ़ोटोज़ अपने साथ रखिए इन एनी केस, ठीक है। तो चार साल से कम उम्र के बच्चों के लिए फ़ोटो ले जाना अनिवार्य है, मैंडेटरी है। उनके दो फ़ोटो या चार फ़ोटो आप passport साइज़ फ़ोटो आप अपने साथ लेके जाइए, पेरेंट जो भी अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। अब हम जो एक सवाल सबसे ज़्यादा मेरी सुनने में आता है कि पेरेंट्स का जाना ज़रूरी है क्या, अगर माइनर कैटेगरी का passport है तो उसके लिए दोनों पेरेंट्स का passport ऑफिस अपॉइंटमेंट वाले दिन जाना ज़रूरी है क्या?
एक्चुअली वो इसलिए बोलते हैं ताकि उन्हें पता रहे कि दोनों पेरेंट्स के कॉन्सेंट से ही बच्चा passport बनवा रहा है, लेकिन दोनों पेरेंट्स का होना passport ऑफिस में ज़रूरी नहीं है। अगर दूसरे पेरेंट्स ने एनेक्सर D जो फॉर्म जिसके बारे में जिसके बारे में मैं आपको बता रही थी, जिसमें दोनों पेरेंट्स का कंसेंट साइन होता है कि उनकी आज्ञा से ही आप, उनकी परमिशन से ही आप passport बना रहे हैं, अगर वो फॉर्म दोनों ने साइन किया हुआ है तो कोई भी एक पेरेंट अपने passport, दोनों के passport ले जाकर आपका passport अप्लाई कर सकता है। ये मैं इन्फेंट के लिए भी बता रही हूँ, ये मैं टीनेजर के लिए भी बता रही हूँ। अट्ठारह साल की उम्र तक एक पेरेंट का जाना ज़रूरी होता है, लेकिन कई बार passport ऑफिसर कन्विंस नहीं होते हैं, वो पूछ सकते हैं कि दूसरे पेरेंट क्यों नहीं है। आपसे बार बार पूछा जाएगा कि दूसरे पेरेंट प्रेजेंट क्यों नहीं हैं, और अगर उन्हें कोई डाउट हुआ तो वो आपका passport रिजेक्ट कर सकते हैं या फिर बोलेंगे कि दूसरे पेरेंट को साथ लेके आइए, उसके बिना passport नहीं बनेगा। लेकिन ज़्यादातर एनेक्सर D अगर साइन कर दिया है, दोनों पास दोनों पेरेंट्स की passport कॉपीज़ हैं उनके पास, passport है उनके पास, तो passport अप्लाई हो जाता है। दोनों पेरेंट्स का होना ज़रूरी नहीं है। इसके अलावा एक सवाल और आता है कि अगर एक पेरेंट अब्रॉड में है और एक पेरेंट यहाँ है, या फिर एक पेरेंट सेपरेटेड है, बहुत सारे तरीके के सिचुएशंस हैं लाइफ में लोगों के, तो उस केस में आप एनेक्सर सी का जो फॉर्म आता है वो साइन कर सकते हैं कि दूसरे पेरेंट प्रेजेंट नहीं है या फिर उनका कंसेंट आप नहीं ले पाएंगे। उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, सेपरेटेड हैं पेरेंट्स या दूसरा पेरेंट कन्विंस नहीं हो रहा है, या मतलब, लेकिन आपको एक प्रूफ देना पड़ेगा कि आपके जो दूसरे दूसरा अदर जो पेरेंट है वो क्यों प्रेजेंट नहीं है, उनका कंसेंट क्यों नहीं है, उसके लिए अलग से वीडियो बनाना पड़ेगा, वो काफ़ी लार्ज टॉपिक है, ठीक है। तो एनेक्सर D का साइन कॉपी कोई भी एक पेरेंट और दोनों पेरेंट्स के passport अपने साथ रखिए जब आप passport ऑफिस अपने पेरेंट्स के साथ जा रहे हैं। पेरेंट्स का होना ज़रूरी है passport ऑफिस में। मैं बोलूँगी कि दोनों पेरेंट्स प्रेजेंट हों, क्योंकि नहीं होने से काम बिगड़ सकता है, होने से काम हंड्रेड परसेंट हो ही जाएगा, क्योंकि दोनों पेरेंट्स का होना अनिवार्य है। आप जिस जिस काउंटर पे जाएंगे आपसे पूछा जाएगा कि दूसरा पेरेंट क्यों नहीं आया है। ज़ीरो से लेके अठारह साल तक की उम्र के बच्चों के लिए पेरेंट्स का होना ज़रूरी है passport अपॉइंटमेंट वाले दिन, ठीक है। अच्छा, आपके अगर पेरेंट्स के पास passport नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं? अगर आपके पेरेंट्स के पास passport नहीं है तो आपका एनेक्सर D तो साइन हो ही गया, तो आप उसकी जगह आप उनके आधार कार्ड के को दोनों की कॉपी दे सकते हैं। या फिर एक और सोल्यूशन है, अगर एक के passport में दूसरे पेरेंट का नाम है, अवेलेबल है, जैसे स्पाउस नेम होता है, दूसरे पेरेंट का एक्यूरेट नाम है, तो वो एक passport से भी काम चल जाएगा। तो या फिर अगर passport नहीं है तो मैं बोलूँगी कि पेरेंट्स का passport तो होता ही है, नहीं है तो आधार कार्ड की कॉपी दोनों की दोनों को अपने साथ लेके जानी पड़ेगी। या फिर अगर आपको passport के थ्रू इजी करना है प्रोसेस तो आप passport अप्लाई कर दीजिए। वो जो रेफरेंस नंबर मिलता है ना passport ऑफिस से जो रेफरेंस नंबर मिलेगा उसको आप पेरेंट्स के passport नंबर में फिल कर सकते हैं। जो एनेक्सर D में जो फॉर्म में होता है ना, डिटेल्स जो सारी भरनी होती है उसमें डाल सकते हैं, या फिर आपका आधार नंबर, आधार से आपका काम हो जाएगा।
अगर एक पेरेंट के passport में दूसरे पेरेंट का नाम है, मतलब जैसे वाइफ के passport में हस्बैंड का नाम है, हस्बैंड के passport में वाइफ का नाम है, तो भी आपका पुलिस वेरिफिकेशन नहीं होगा आपके इन्फेंट के passport के लिए। इन्फेंट के passport का अगर आपने वो passport वहाँ पे दिखा दिया, ठीक है। अगर आप दोनों के passport नहीं हैं तो आपका पुलिस वेरिफिकेशन होगा आपके बच्चे का। हमने जब नीवा का passport अप्लाई किया था तो हमारा पुलिस वेरिफिकेशन नहीं हुआ था, passport बन के आ गया था, एक हफ्ते में ही passport आ गया था। और वहाँ पे जाके वो आपको ना वो कवर देते हैं लेने के लिए कि आप कवर ले लो बच्चे के लिए, वो कवर मत लेना, उसका क्वालिटी अच्छा ही नहीं होता। वैसे भी वीज़ा वगैरह अप्लाई करते हैं तो वो कवर उतार लेते हैं, उसका कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो आशा करती हूँ कि आपके सारे सवालों के जवाब मैंने दे दिए हैं। अगर फिर भी आपके मन में कोई आ, सवाल है, क्योंकि passport का जो प्रोसेस होता है काफ़ी टीडियस है, काफ़ी सारे लूप होल्स हैं जिनके मुझे भी नहीं पता होती चीज़ें, मुझे भी बहुत सारे अपने सोर्सेज से पूछनी पड़ती हैं जो मेरे passport ऑफिस में काम करते हैं या फिर जो मेरे जानने वाले हैं जिनको एक्सपीरियंस है, ट्रैवल एजेंट्स हैं, वहाँ सबसे मैं सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करती हूँ, इंटरनेट पे बहुत ज़्यादा रिसर्च करती हूँ कि आपके सवाल का सही जवाब आप तक पहुँचा सकूँ। तो आपके अगर कोई सवाल है तो मुझे बताइए, क्योंकि उससे मुझे भी सीखने को मौका मिलता है और जो दूसरे लोग हैं उनको भी अपने सवालों के जवाब मिल जाते हैं। हमेशा मेरा कमेंट सेक्शन चेक करते रहिए, क्योंकि कमेंट्स में मैं ज़्यादातर सवालों के जवाब दे देती हूँ। बाकी जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस तरीके की ट्रैवल से जुड़ी हुई वीडियो मैं लाती रहती हूँ। चलिए आज के लिए इतना ही, हम फिर मिलेंगे चलते चलते, तब तक के लिए बाय बाय।